नमस्कार दोस्तों आईए इस वीडियो में हम देख लेते हैं कि हम टेकेम के Q3 रिजल्ट से क्या एक्सपेक्टेशन्स रख सकते हैं और चार्ट के मांद्याम से भी इस टॉक का एनालेसिस करेंगे तो चल्चा शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ इंक्रडे और स्विंग ट्रेडिंग के लिए हमारा टेलिरान चैनल है आप उसे जरूर जोइन करिए वहाँ पर हम एडवांस्ट एनालिसिस के बार प्रजेशन्स देते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है व इसके बाद यह अपने रिजल्स जालेंगे तो कल इनके रिजल्स आने वाले हैं तो आप टेक महिंद्रा के स्टॉक मुवमेंट पे जरूर ध्यान रखिएगा अगर मैं इनके पास की रिजल्स देखूं दोस्तों तो यहां पे सारे फिगर सक करोर्स में है तो 7400 करोर, 7500 कर अगर मैं दोस्तों प्रॉफिट्स की बात करूं तो आप यहां पे देखिए कंपनी की आफ्टर टैक्स तो काफी टाइम से इनकी प्रॉफिट्स से यहां पे थोड़ी सी कम हुई थी बढ़ यहां लास कॉटर में बहुत अच्छा इन्होंने जम दिखाया था हूं ना अगर मैं दोस्तों इनकी आज की डिलिवरी पोजीशन्स देखूँ तो 38% की डिलिवरी रही है खिक ठाक डिलिवरी रही है आज इनकी अब आईए अब चार्ट पे हम देख लेते हैं तो इस टॉक में आप अगर किसी भी पोजीशन में किसी भी प्राइस पे पोजीशन बनाते हैं तो आपको 1350 का स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है वो 200 द का moving average भी है और ये trend line support भी है और अगर मैं इसमें दोस्तो targets की बात करूँ तो जो पहला target निकल के आ रहा है वो 1594 फिर 1700 और फिर 1800 तो ये हमारे targets रहेंगे उमीदे दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा आप हमें like and subscribe कीजिए social media especially telegram पे जरूर follow करिए आपको काफी फा येगा